Vivo का दोस्तों एक नया smartphone लॉन्च हो चुका है Vivo T3 Pro। ये अपने सेगमेंट का सबसे फास्टेस्ट smartphone है, क्योंकि इसमें आपको स्नैपड्रैगन 7 जेन 3 देखने को मिलता है। और इसके ब्राइटनेस की बात करें 4500 निट्स की आपको इसमें पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। और भी ज़बरदस्त स्पेक्स और फीचर्स के साथ ये smartphone आता है, वो आगे इस वीडियो में बताऊंगा। तो अभी के लिए जब आप इसको सेल पर खरीदेंगे तो कौन सा बैंक ऑफर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, कितना उस पर बैंक डिस्काउंट होगा। इसके अलावा अगर आप इसको खरीदना चाहेंगे EMI पर, EMI में कौन कौन से क्रेडिट कार्ड होंगे जहाँ पर आपको EMI ऑप्शन बढ़िया देखने को मिलेंगे, no cost EMI होगी या नहीं होगी, कितने महीने की EMI रहने वाली है, ये सारी डिटेल इस smartphone के बारे में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो यहाँ पर मैंने Flipkart ओपन कर लिया है। सबसे पहले मैं आपको Vivo T3 Pro के कलर और वेरिएंट के बारे में बता देता हूँ। दो कलर में आपको देखने को मिलता है, ग्रीन और ऑरेंज, कोई सा भी यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसमें आपको वेरिएंट में स्टोरेज में दो ऑप्शन मिल जाएंगे, एक सौ अट्ठाईस जी बी, दो सौ छप्पन जी बी। एक सौ अट्ठाईस जी बी वाले की कीमत है चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये और अगर आप दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज सिलेक्ट करते हैं उसकी कीमत है छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो कोई सा भी वेरिएंट यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं और इसमें आपको आठ जी बी रैम देखने को मिल जाती है। इसके बाद कुछ इसके हाईलाइट स्पेक्स के बारे में आप जान लीजिए। इसमें आपको आठ जी बी रैम मिलती है एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ। प्रोसेसर स्नैपड्रैगन जेन थ्री आपको देखने को मिलता है। रियर में दो कैमरा मिलेंगे, पचास मेगापिक्सल और आठ मेगापिक्सल। फ्रंट में आपको सेल्फी कैमरा सोलह मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की full H D plus AMOLED display आपको देखने को मिलती है, जो कि कर्व डिस्प्ले रहने वाली है। बैटरी कैपेसिटी की बात करें पाँच हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी कैपेसिटी आपको देखने को मिलेगी। अब चलिए बैंक ऑफर के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। ऊपर की तरफ जैसे हम स्क्रॉल करेंगे तो यहीं पर हमें बैंक ऑफर देखने को मिल जाएंगे। आप देखेंगे यहाँ पर आपको तीन बैंकों पर जो है डिस्काउंट मिलता है, ICICI bank, HDFC bank और एक्सिस बैंक। तो इनके क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड पर आपको तीन हज़ार रुपये का इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिलेगा। सबसे बढ़िया बात यहाँ पर यह है कि ये डेबिट कार्ड पर भी डिस्काउंट रहने वाला है। तो ज़्यादातर लोगों के पास डेबिट कार्ड ही होते हैं, तो डेबिट कार्ड पर भी आपको ये सेम तीन हज़ार रुपये का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। तो बैंक डिस्काउंट आपको इन तीन बैंकों पर मिलेगा, जिसके बाद इसकी कीमत हो जाएगी इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। चलिए अब EMI ऑप्शन के बारे में बताता हूँ किस तरह के आपको EMI ऑप्शन देखने को मिलेंगे। सभी बैंकों में आपको दोस्तों no cost EMI option देखने को मिलने वाला है। कोई सा भी यहाँ पर आप क्रेडिट कार्ड सिलेक्ट कर सकते हैं और सभी में एक जैसे ही प्लान आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि मैं HDFC bank का क्रेडिट कार्ड सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा छः महीने की EMI और तीन महीने की EMI। अगर मैं छः महीने की EMI सिलेक्ट करूँगा वो होगी चार हज़ार कुछ रुपये और यहाँ पर ये नो कॉस्ट रहने वाली है। तीन महीने की होगी आठ हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये, वो भी no cost EMI होगी। और यहाँ पर आप प्रोसेसिंग फीस देख सकते हैं टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ होगी, जो कि आपकी EMI से अलग कटेगी। तो ये हर क्रेडिट कार्ड में कटती है। और अगर मैं no cost EMI हटा दूंगा उसके बाद हमें मिल जाती है चौबीस महीने की, अट्ठारह महीने की, बारह महीने की, नौ महीने की। ये सारी इंटरेस्ट वाली होगी जिस पर हमें सोलह परसेंट का इंटरेस्ट देना होगा। और इंटरेस्ट लगने के बाद टोटल कॉस्ट कितनी हो जाएगी वो भी यहाँ पर लिखी गई है। सबसे कम प्राइस की EMI है चौबीस महीने की, जो कि बारह सौ पच्चीस रुपये है। तो आप ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको सोलह परसेंट का इंटरेस्ट देना होगा। और टोटल अमाउंट यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग तीस हज़ार के आसपास आपका ये पूरा smartphone पड़ जाएगा। इसी तरीके से सारे बैंकों के क्रेडिट कार्ड में आपको ये डिस्काउंट EMI ऑप्शन देखने को मिलेंगे। कोई सा भी यहाँ पर आप क्रेडिट कार्ड सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये smartphone आपको कैसा लगा, क्या आप इसको सेल के दौरान खरीदेंगे? वीडियो के कमेंट सेक्शन पर लिखकर जरूर बताना। इसी तरह की वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपको मेरे से कुछ भी पूछना है, मैंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, जाके आप मुझे वहाँ पर फॉलो कर लीजिए। जो भी आप मुझसे क्वेश्चन करेंगे मैं उसका रिप्लाई जरूर करूँगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।